ये हमने ट्रिपल फाइव timer के एप्लीकेशन पे एक प्रोजेक्ट बनाया है, जो जे Machine gun साउंड जनरेटर है। यानी इसको ट्रिपल फाइव timer की फ्रिक्वेंसी हमने इस तरह से सेलेक्ट की है कि ये Machine gun की तरह आवाज़ करता है। फॉर एग्जांपल इसको हम ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें ये वॉइस जनरेट हो रही है जो उसी फ्रिक्वेंसी पे है जिस पार्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के लिए Machine gun work करता है। अब हम देखते हैं इस किट को हमें किस तरह बनाना है। इसको बनाने के लिए जितने भी रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स हैं और ये पीसीबी बोर्ड जो है वो हमारी तरफ से आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और इसमें इसके इसको बनाने के लिए जो टूल्स हैं, जैसे एक मल्टीमीटर चाहिए, एक अलाइनर चाहिए, एक वायर कटर चाहिए और साथ में मल्टी सोल्डिंग आयरन्स और सोल्डिंग वायर, ये सारी चीज़ें आपके पास होने चाहिए। इसमें यहाँ पे हमने एक कंप्लीट पीसीबी बोर्ड रखी है और एग्जैक्टली ऐसी ही पीसीबी बोर्ड हमें बनानी है इस पर, और इस पर सारे कंपोनेंट्स को माउंट करने हैं और जैसे इसमें सोल्डिंग की गई है उसी तरह से सोल्डिंग करनी है हमें। इस बोर्ड पे कंपोनेंट्स माउंट करने के लिए ये लेयर है जिधर जिसको हम टॉप लेयर कहते हैं, कंपोनेंट लेयर कहते हैं, और दूसरी साइड जिधर से सोल्डिंग की जाती है उसको बॉटम लेयर कहते हैं। टॉप लेयर पे सारे कंपोनेंट्स हमें एक एक करके माउंट करते जाना है और इधर से हमें इसकी सोल्डिंग करती जानी है। तो सबसे पहले पावर जैक के पावर सप्लाई इनपुट के लिए पावर जैक कनेक्ट करते हैं। तो पावर जैक कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे जैक हमें लगा लेना है इस डायरेक्शन में। इसके बाद स्विच है, पावर स्विच, पावर सप्लाई को ऑन या ऑफ करने के लिए वो हमें यहाँ लगाना है। Then एक ब्रिज रेक्टिफायर लगाना है। रेक्टिफायर की पोलैरिटी हमें ध्यान में रखनी है कि सबसे बड़ी वाली लेग जो होती है पॉजिटिव होती है, तो वो हमें यहाँ लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं इसमें जो पॉजिटिव पिन है वो इस, इस कॉर्नर पे आनी चाहिए। इसके बाद एक कैपेसिटर है। कैपेसिटर को लगाते समय आप ध्यान देंगे तो इसकी जो पॉजिटिव पिन है अंदर की तरफ होनी चाहिए, नेगेटिव बाहर की तरफ। और ये रेगुलेटर IC है सेवन एट ज़ीरो फाइव, तो रेगुलेटर IC आप जब भी लगाने की लगाएंगे तो इसका फेस अंदर की तरफ होना चाहिए। इसको लगाने के दो तरीके हैं, या तो हम पहले इसका बेस लगा लें, इसके ऊपर IC को माउंट कर लें, या फिर डायरेक्टली भी हम इस IC को यहाँ पे लगा सकते हैं। और यहाँ पे ट्रिपल फाइव timer है, ट्रिपल फाइव timer IC को यहाँ लगाना है हमें, और इसके साथ कैपेसिटर्स लगे हैं। इसको पार्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे स्टेबल करने के लिए, तो वो फ्रिक्वेंसी के जो कैपेसिटर्स हैं उनकी पोलैरिटी हमें ध्यान में रखनी होती है। इसमें आप देखेंगे नेगेटिव पिन इधर है क्योंकि ये पोलर कैपेसिटर्स होते हैं, और इसमें भी नेगेटिव पिन जो है वो इधर है। यहाँ पे आउटपुट के लिए हमने एक टू पिन कनेक्टर लगाया है, तो ये इस पॉइंट पे आप टू पिन कनेक्टर लगा लेंगे, जैसे इसमें आप देख सकते हैं लगा हुआ है टू पिन कनेक्टर, और इसके ऊपर फिर इसे हमें इंसर्ट करा देना है। यहाँ पे कैपेसिटर है 0.1 माइक्रोफैराड का, इसको आप किसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं क्योंकि पेपर कैपेसिटर होता है। और यहाँ एक ट्रांजिस्टर लगा, ट्रांजिस्टर लगाते समय उसका बेस हम पहले लगा लेते हैं। बेस को सोल्डर कर लिया, इसके ऊपर ट्रांजिस्टर को हम ईजिली इंसर्ट कर सकते हैं। ट्रांजिस्टर का फेस अंदर की तरफ भी हो सकता है या बाहर की तरफ भी हो सकता है। ये एक एलईडी है पावर सप्लाई की, जो पावर सप्लाई को इंडिकेट कर रही है, उसको आप एलईडी को लगाते समय आप डायरेक्शन का ध्यान रखेंगे, पॉजिटिव पिन ऊपर होनी चाहिए, नेगेटिव नीचे होनी चाहिए। इस तरह सारे कंपोनेंट्स लगाने के बाद इनकी हम सोल्डिंग कर लेंगे, यानी सोल्डिंग करते जाएंगे हम इधर दूसरे साइड से, और फाइनली हमें ये पीसीबी बोर्ड मिल जाएगी। इसकी पावर सप्लाई आप एक बार चेक कर लेंगे। आप मल्टीमीटर को 20 वोल्ट की रेंज में रखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसकी पावर सप्लाई हम चेक करेंगे। इनपुट पे आप देख सकते हैं जो इनपुट पावर सप्लाई दी है वो आउटपुट पे 5 वोल्ट की पावर सप्लाई या 6 वोल्ट, 706 हमने लगाया तो 6 वोल्ट की पावर सप्लाई आ रही है। यानी पावर सप्लाई सही है तो हमारा बोर्ड प्रॉपरली ऑपरेट होना चाहिए।